हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर कुछ अपडेट है। सऊदी अरब को लेकर सऊदी के अल-जवाजात की तरफ से एक ट्वीट किया गया था, प्रतिबंधित देशों से यात्रा से संबंधित वो ट्वीट था। इसके अलावा दोस्तों 10 अक्टूबर से तवक्कलना को लेकर एक नई अपडेट आई है, उसके बारे में बात करूंगा और साथ में इंडिया कुवैत फ्लाइट को लेकर भी अपडेट है। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप फ्लाइट और ट्रेवल्स की खबरों से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे जब भी मैं कोई लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं जो सऊदी के अल-जवाजात की तरफ से ट्वीट किया गया था उसके बारे में, जो प्रतिबंधित देशों से संबंधित है, वहां के यात्रा से संबंधित है। तो ये ट्वीट आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं जो अल-जवाजात की तरफ से किया गया था। जो ट्वीट अरबी में किया गया था, इसका हिंदी में मैं आपको अर्थ बता देता हूं कि इस ट्वीट का क्या मतलब है। तो अल जवाजात ने उन नागरिकों से आवेदन प्राप्त करने की प्रक्रिया शुरू की है जो कुछ विशिष्ट मानवीय मामलों में प्रतिबंधित देशों की यात्रा करना चाहते हैं। यानी ये ट्वीट दोस्तों सऊदी के नागरिकों के लिए है, इंडिया पाकिस्तान के नागरिकों के लिए नहीं है। अगर सऊदी का कोई नागरिक इंडिया, पाकिस्तान, इंडोनेशिया, इजिप्ट, तुर्की, ब्राजील, इथोपिया, वियतनाम, अफगानिस्तान, लेबनान यहाँ की यात्रा करना चाहता है, प्रतिबंधित देश में जाना चाहता है, किसी इलाज के हवाले से या और किसी इमरजेंसी बेसिस पे जाना चाहता है, तो उसको ट्रेवल करने की परमिशन होगी। इंसानी हमदर्दी के हवाले से उसको ट्रेवल करने की इजाज़त दी जाएगी इन प्रतिबंधित देशों में, ऐसा कहा गया है सऊदी के अल जवाजात की तरफ से। इसमें इंडिया पाकिस्तान के नागरिकों का कोई जिक्र नहीं है। लेकिन दोस्तों प्रतिबंधित देशों से यात्रा के बारे में जैसे ही कोई खबर आती है, चाहे वो खबर गाका की तरफ से आई हो या चाहे खबर सऊदी के अल-जवाजात की तरफ से आई हो या मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से आई हो, प्रतिबंधित देशों का जैसे ही जिक्र होता है, जैसे ही नाम होता है, लोग तुरंत समझ लेते हैं कि क्या इंडिया से सऊदी अरब के लिए डायरेक्ट ट्रेवल करने की परमिशन मिल गई। तो ऐसी खबर के बाद लोग अचानक से कंफ्यूज हो जाते हैं। तो अगर आपके जहन में अभी भी कोई कंफ्यूजन है तो सऊदी गजट का ये स्क्रीनशॉट आप देख सकते हैं, जिसमें साफ लिखा गया है कि Saudis can travel to countries, यानी सऊदी के नागरिकों के लिए ये खबर थी, इंडिया पाकिस्तान के नागरिकों के लिए ये खबर नहीं है। चलिए अब बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। अगली अपडेट दोस्तों तवक्कलना को लेकर है। तो तवक्कलना में 10 अक्टूबर से बदलाव हो जाएगा। 10 अक्टूबर से उन्हीं लोगों का immune status शो करेगा, उन्हीं लोगों का इम्यून दिखाएगा जो लोग कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज लगवा चुके हैं, यानी जिन्होंने वैक्सीन की डोज कंप्लीट कर ली है। जो वैक्सीन WHO ने अप्रूव की है, जो वैक्सीन सऊदी हुकूमत ने अप्रूव की है, उस वैक्सीन की उन्होंने अगर कंप्लीट डोज लगवा ली है तभी उनका tawakkalna स्टेटस इम्यून शो करेगा, बाकी शो नहीं करेगा। लेकिन अगर आपने जॉनसन एंड जॉनसन, क्योंकि जॉनसन एंड जॉनसन वैक्सीन की एक ही डोज लगती है, तो एक डोज लगवाने के बाद चौदह दिन के बाद आपका हेल्थ स्टेटस इम्यून शो करेगा। लेकिन अगर आपने एस्ट्राजेनेका या फाइजर या और कोई वैक्सीन लगवाई है तो वो उसी दिन इम्यून शो करेगा जिस दिन आप आखिरी डोज लगवाएंगे। तो ये tawakkalna को लेकर अपडेट है कि 10 अक्टूबर से उन्हीं लोगों का हेल्थ स्टेटस इम्यून शो करेगा जो लोग वैक्सीन की कंप्लीट डोज लगवा चुके होंगे। अगली अपडेट दोस्तों इंडिया कुवैत फ्लाइट को लेकर है। तो एयर इंडिया एक्सप्रेस की तरफ से जानकारी दी गई है कि अक्टूबर महीने के लिए जो एयर इंडिया एक्सप्रेस की फ्लाइटें ऑपरेट होंगी उसकी बुकिंग शुरू कर दी गई है। ये फ्लाइटें जो ऑपरेट होंगी वो कोझिकोड से, कोची से, इसके अलावा त्रिची से और चेन्नई से। ये एयर इंडिया एक्सप्रेस की फ्लाइट होगी कुवैत के लिए, क्योंकि अभी कुवैत का टिकट बहुत महंगा चल रहा है। जितने पैसे में लोग सऊदी अरब जा रहे हैं वाया दुबई होकर पूरा पैकेज लेकर, उतने पैसे में कुवैत जाने वाले सिर्फ टिकट ही ले रहे हैं, यानी लगभग नब्बे हज़ार, पंचानबे हज़ार, एक लाख ऐसे करके इंडिया से कुवैत का टिकट है। तो इतने पैसे लोग खर्च कर रहे हैं कुवैत जाने के लिए। तो अब फ्लाइटें धीरे धीरे बढ़ाई जा रही है, फ्लाइटों की संख्या बढ़ाई जा रही है। तो एयर इंडिया एक्सप्रेस ने अपनी बुकिंग ओपन की है अक्टूबर महीने के लिए। तो इंडिया से कुवैत जाने वाले ऑनलाइन ट्रेवल पोर्टल से भी टिकट ले सकते हैं, इसके अलावा ऑथोराइज्ड ट्रेवल एजेंट से टिकट ले सकते हैं और साथ में ही अगर वो चाहें तो एयर इंडिया एक्सप्रेस की वेबसाइट से भी टिकट परचेस कर सकते हैं। तो ये दोस्तों कुछ अपडेट थी आज की फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर। आगे कोई और अपडेट होगी फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी दोस्तों। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।